हमारे भ्रहमाण में हम किसी भी चीज़ को उसके आकार या समय के आकड़े से नापते हैं इन आकड़ों को हम dimensions या फिर आयाम भी कहते हैं आपने बच्पन में चार ऐसे ही dimensions यानि आयाम जरूर बड़े होंगे जैसे की length, width, depth and time यानि की लंबाई, चोड़ाई, गहराई और समय पर आपको ये जानकर हैरानी होगी कि ऐसे ही कई और dimensions के बारे में भी सुचा गया है जो हमारे भ्रहमाण में हमारे साथ ही मौजूद हैं पर हमें दिखते नहीं आये जानते हैं कुछ ऐसे ही कालपनिक लेकिन आश्चेर चकित कर देने वाले आयामों और dimensions के बारे में आप देख रहे हैं, fact जिनी नमबर एक, सूपर सर्गासो सी सूपर सर्गासो सी एक ऐसा आयाम है जिसमें हमारी दुनिया से गायब ही हर चीजें जाती हैं जैसे कि बर्मुडा ट्रेंगल में खोए हुए शेप, ऐसे लोग और चीजें जो अचानक ही कहीं गायब हो जाते हैं और फिर वापिस कभी नहीं मिलते वो सारी चीजें गायब होती हैं सर्गासो सी में, ये dimension धरती के उपर गुंता रहता है आपने ऐसी कई सारी खबरें सुनी होंगी जिसमें आस्मान से जानवरों या मचलियों की बारिश हो गई ये तब होती हैं जब सूपर सर्गासो आयाम कुछ चीजों को वापस बाहर फिक देता है कुछ लोगKA मानना है कि ये आयाम ब्रिटें से इंडिया के बीच में फैला हुआ है आपने बच्वण में कार्टून में देखा होगा कि कार्टून का एक किरदार हवा में से हतोडा निकाल के दूसरों को मारता है क्या ऐसी ही कोई चीज हवा में से निकाल कर इस्तमाल करता है आपको ये जानकर हरानी होगी कि सारी चीजें जिस अद्रिश जगे से निकल रही है उसे हेमर स्पेस कहा जाता है ऐसा माना जाता है कि हर इंसान का खुद का एक हेमर स्पेस होता है जिसमें वो अपनी चीज़ें रख सकता है और बस हाट डालके ही उसमें से अपनी मन शक्ती से कुछ भी निकाल सकता है कहते हैं कई जादूगर भी इस वैमेंशन का इस्तमाल करता है अगर किसी इंसान का मौझूदा भ्रहमाण से नामू निशान खतम हो जाए तो चला जाता है पैरास्पेस में पैरास्पेस में जाने से पहले उस इंसान की पिछले भ्रहमाण से जुड़ी हर चीज़ गायब हो जाती है जैसे की शरीर और सोच पैरास्पेस को आसानी से समझने के लिए आप ये समझ लें कि स्वर्ग, नर्ग, हेवन, हेल, जन्नत और जहन्नुन ये सब भी पैरास्पेस ही है और इंसान की मौत होने के बाद वो इन ही पैरास्पेस में चला जाता है ये डैमेंशन यानि आयाम हमारी इंसानी डैमेंशन से लगबग जुड़ा होता है इसी वज़े से कभी कवार दूसे पैरास्पेस से कोई ने कोई शक्ती हमारे आयाम में वापिस आ जाती है जिने हम भूत या आत्मा कहते हैं ये पैरास्पेस हमारे भ्रहमांड के आयाम जैसे ही होते है हमारे कर्मों से हमारे जीवन पर असर तो पड़ता ही है पर pocket universe theory के हिसाब से हर इंसान का खुद का एक भ्रहमांड होता है और आपका हर decision ये काम आपके खुद के भ्रहमांड को बदल दिता है मान दिजिए आज आपने Chinese खाने का सोचा है तो आपके अगल बगल ऐसे pocket universe बन जाएंगे जिसमें आप रोटी भी खा सकते थे इडली डोसा भी खा सकते थे या फिर पास्ता भी हर एक pocket universe में हर वो एक चीज जो आप कर सकते थे वो लगातार होती ही रहती है और वो तब तक होती ही रहती है जब तक आप वो चीज कर नहीं लेते और उस चीज को करने के साथ ही फिर से बदल जाता है आपका भ्रमाण दोस्तों मेरा माना है इस वीडियो को देखकर आप इमसानी जिन्दगी को एक अलग नज़रिये से देखना चालू कर देंगे आपका क्या कहना है लीचे कमेंट करें और साथ ही साथ इस वीडियो को लाइक भी कर दें ऐसे ही अद्बुद वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ये बिल्कुल फ्री है मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए अलविदा